हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं आपकी अपनी यूट्यूब चैनल, प्यारे channel ABC classes by Rajan. मैं आपका दोस्त राजन वर्मा, पहले UP police computer operator grade A. आप ये मेरी शकल देख रहे हैं, ये मेरी फोटो देख रहे हैं दोस्तों। आप सभी को पता है कि मैं हमेशा व्हाइट बोर्ड पे ही वीडियो बनाता था, लेकिन अभी व्हाइट बोर्ड पे नहीं बना के ऐसे क्यों बना रहा हूं, देखिए, क्योंकि जहां जो मेरा रूम है ना, जहां मतलब जहां पे मैं काम करता हूं, जिस रूम में, वहां पे क्या चल रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, ठीक है, मतलब फर्श बन रहा है, थोड़ा सा काम चल रहा है, इस वजह से हमें ऐसे वीडियो बनानी पड़ रही है। लेकिन खैर, आप मुझे यहाँ पे देख रहे हैं, ये मैं हूँ, ठीक है, ये पूरी वर्दी में आप मुझे देख लीजिए यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है। तो आगे मैं सारी चीजें बताऊंगा। मेरी जो फर्स्ट पोस्टिंग थी दोस्तों, कहां पर थी, गोरखपुर में थी, ठीक है, गोरखपुर में थी। सारी डिटेल दूंगा। तो यहां पर आप देखिए फुल डिटेल वीडियो में बहुत ज्यादा खुश हूं आप सभी को सारी चीजें बताने के लिए। जितना एक्सपीरियंस है अपना ढाई साल का कैरियर, मेरा ढाई साल मैंने यहाँ पे जॉब किया हुआ है, सब सब कुछ बताने के लिए बेताब हूं, इसलिए आप सभी को मुझसे जुड़े रहना होगा। बस देखिए फुल डिटेल वीडियो, पर्सनली आपको गाइडेंस गाइडेंस दूंगा। पर्सनली मतलब कि हाँ, आपको व्हाट्सएप पे भी बात करूंगा, आपसे कॉल पे भी जरूरत पड़ने पे बात करूंगा, लेकिन आपको पूरा गाइडेंस दूंगा। लाइव क्वेश्चन एंड आंसर, अगर जरूरत पड़ी तो लाइव आकर आप सभी को आपके क्वेश्चन का जवाब दूंगा। ट्रेनिंग कैसे होती है, पोस्टिंग कहाँ पे होती है, वर्क प्रोफाइल क्या है, प्रमोशन कैसे होता है, सैलरी कितनी बनेगी, वर्कलोड कितना होता है, ठीक है, और आगे और टाइपिंग का तो फुल गाइडेंस। आप सभी लोग मुझे टाइपिंग गुरु कहते हैं, जिन्होंने मुझसे टाइपिंग सीखी है ना दोस्तों, वो कभी फेल नहीं हो सकता, ठीक है। तो टाइपिंग की नो टेंशन, ठीक है, तो फुल टाइपिंग गाइडेंस दूंगा। कंप्यूटर सेक्शन में अच्छा स्कोर कैसे करना है ये भी पूरा बताऊंगा, और अपना रिजल्ट भी दिखाऊंगा, ठीक है ना, जो मेरा रिजल्ट था वो सब बताऊंगा, ठीक है। लास्ट ईयर 2016-2017 में क्या कट ऑफ रही थी, ठीक है, सेफ स्कोर कितना होगा, जो कि 100% सेफ स्कोर कितना होगा, ठीक है। फिर अपना व्हाट्सएप नंबर भी दूंगा। इन सब के बदले में, इन सब के बदले में मैं आप सभी को इतनी कुछ इतनी सारी चीजें दूंगा, आपसे केवल एक सपोर्ट और आपका बस इतना सा प्यार कि आप सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्यों? क्योंकि हमें हमेशा साथ जुड़े रहना है और इस भर्ती को लेकर पूरा करना है, ठीक है ना, मतलब अंतिम तक साथ रहना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। आप सभी को पता है कि notification आपका जारी हो चुका है। बहुत से बच्चे मुझसे पूछ रहे थे, मैंने आज ही कुछ बच्चों को व्हाट्सएप पे रिप्लाई किया है कि आज शाम तक क्या होगा, आज शाम तक notification आ जाएगा। आज शाम तक notification आने से अच्छा ये हुआ कि एज वाला, बहुत से बच्चे अभी अगर ये फॉर्म जनवरी में आता ना तो बहुत से बच्चे ये फॉर्म नहीं भर पाते, ठीक है। ये एक चीज यहीं पे कंफर्म कर दे रहा हूं कि यहाँ पर एज में कोई भी रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, ठीक है, तो जितना है वही रहेगा। तो शुरू करते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए 2023 पदों पर भर्ती जो है उसका।
तो 2400 ग्रेड पे है, 25,500 बेसिक होगा, तो सैलरी तो आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है। फुल डिटेल सैलरी के बारे में बाद में बताएंगे, लेकिन अभी मोटा मोटा जान लीजिए कितना पाएंगे। आ, कम से कम बयालीस हजार, चालीस हजार प्लस रहेगा, ठीक है, चालीस हजार से ज्यादा आपकी सैलरी रहेगी, ठीक है। वो मैं सारी चीजें बताऊंगा। अब देखिए कम आ, यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपका अनरिजर्व में कितनी सीट है, तीन सौ इक्यासी, ईडब्ल्यूएस में कितना है दोस्तों इक्यानवे है, ओबीसी में कितना है दो सौ उनचास, अच्छी सीटें आई हैं, एससी में कितना है एक सौ तिरानवे और एसटी में कितना है सोलह, टोटल कितना है नौ सौ तीस है। पहले आठ सौ बहत्तर आने वाली थी, लेकिन जो मुझसे जुड़े हुए हैं मैं शुरू से कह रहा था कि लगभग लगभग एक हजार वैकेंसी आएगी, सीटें बढ़ेंगी, तो एक हजार से कम है, ज्यादा तो नहीं है, लेकिन हाँ सीटें बढ़ी हैं इतना भी है, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं। अब इस भर्ती के लिए पुरुष और महिला दोनों लोग फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन कब से शुरू हो रहा है? तो सात जनवरी दो हज़ार चौबीस को शुरू हो रहा है। अट्ठाईस जनवरी आपका क्या है, अट्ठाईस जनवरी आपका लास्ट डेट है और शुल्क जमा करने का तीस तारीख लास्ट डेट है, ठीक है। चलिए आवेदन शुल्क की बात कर लें तो चार सौ रुपये आवेदन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बस आपके जितना जरूरत की चीजें हैं वो बताएंगे। शैक्षिक अर्हता, अब इसको समझना है, ये चीज दोस्तों समझना है, ठीक है। तो यहां पर क्या करेंगे, थोड़ा सा धैर्य रखिए, आराम से बात करते हैं। सबसे पहली चीज, ठीक है, पहली चीज इंटरमीडिएट परीक्षा फिजिक्स केमिस्ट्री से आपका होना चाहिए, भौतिक शास्त्र और गणित विषयों के साथ उत्तीर्ण होना आवश्यक है। तो मैं बात करता हूं यहां पे फर्स्ट कंडीशन, अगर ट्वेल्थ आपके पास पीसीएम है, ठीक है, है, ये मैं मान के चलता हूं वो कैंडिडेट जिसके पास है, ठीक है ना, तो पीसीएम है और साथ ही साथ क्या है, ओ लेवल है, ओ लेवल, ठीक है। अब मान लेते हैं ओ लेवल नहीं है तो समकक्ष। अब ये भी बहुत बड़ा पॉइंट है, अरे बहुत मैसेज आया मेरे पास, समकक्ष में क्या क्या वैलिड होगा, ठीक है, क्या क्या वैलिड होगा। तो कल क्या है, कल है शनिवार, और क्या है, शनिवार को मेरी है छुट्टी, ठीक है। तो कल मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा कि समकक्ष में क्या क्या वैलिड होगा। तो दोस्तों जुड़ जाइए, आप सभी को ना एक एक डिटेल ऐसा देंगे कि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। तो ट्वेल्थ होना चाहिए पीसीएम के साथ और ओ लेवल होना चाहिए। तो अगर ये है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, इतना है तो आप फॉर्म भर सकते हैं ओ लेवल। और या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष, ठीक है। चलिए अब अगर ये नहीं है, ये अब आप हम बात करते हैं जिनके पास नहीं है, तब क्या करें सर, नहीं है क्या करें? तो अब देखिए यहाँ पे लगा है या अथवा, ठीक है, या तो आपके पास ये होना चाहिए था या आपके पास ये होना चाहिए, ठीक है ना। अब इसका क्या मतलब है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्लीन करना चाहूंगा, ठीक है, इसको थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं। तो पहला कंडीशन समझ में आ गया दोस्तों कि इंटरमीडिएट पीसीएम के साथ ओ लेवल या ओ लेवल के समकक्ष आपके पास कुछ है तो बस आप वैलिड हो, फॉर्म को भर सकते हो। समकक्ष को लेकर जो भी बातें हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या है, प्राविधिक शिक्षा परिषद मतलब कंप्यूटर साइंस, आईटी, इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। अब यहां पर देखिए मैं डिप्लोमा या सरकार द्वारा समकक्ष मान्यता प्राप्त, अब यहां पे समझते हैं, ठीक है ना, नहीं तो आप लोग बहुत परेशान हो जाओगे। तो पहली चीज डिप्लोमा किसमें होना चाहिए, सीएस, आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स। अब अगर आप ये कह रहे हो कि सर सिविल, सिविल वाले होंगे क्या, हाँ मैकेनिकल वाले होंगे क्या, है ना, क्या मैं वैलिड हूं क्या? अरे हाँ भाई हो, ठीक है। कैसे हो? क्योंकि सिविल हो चाहे मैकेनिकल हो, आपने फर्स्ट ईयर में, मैं भी बीटेक हूं आईटी से, ठीक है ना, तो फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट सेमेस्टर में और सेकंड सेमेस्टर में आपने क्या पढ़ा था भाई? कंप्यूटर पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? सबने पढ़ा है, बीटेक जिसने किया है सबने पढ़ा है। तो ये क्या हो गया आपका, ओ लेवल के समकक्ष हो गया। और ये ओ लेवल के समकक्ष है तो ट्वेल्थ में आपका पीसीएम तो होगा ही, बीटेक अगर कर रहे हो तो ट्वेल्थ में पीसीएम तो होगा ही। तो आप क्या हो गए भाई, आप एलिजिबल हो गए। आप क्या हो गए, एलिजिबल हो गए, ठीक है ना। समझ में आई कोई दिक्कत? अभी हम ये बता तो रहे हैं, इसके बारे में डिटेल वीडियो कल अपलोड करेंगे। आगे बढ़ते हैं। आयु, आयु की बात करें तो 1/7/2023, भाई सुकून मिला, काफी बच्चे यहाँ पे एलिजिबल हो जाएंगे। 18 वर्ष और 28, तो 18 से 28 के बीच में है। 18 किसका है, जनरल के लिए है और ईडब्ल्यूएस के लिए है, ठीक है ना, ओके। अब आगे बात करते हैं, देखिए जनरल वालों कैंडिडेट के लिए 1/7/1995 से पहले और 1/7/2005 के बाद का जन्म नहीं होना चाहिए, इसके बीच का होना चाहिए, ठीक है। चलिए ओबीसी एससी एसटी को छूट मिलेगा, अभी हम आगे बता रहे हैं, ठीक है। भर्ती की प्रक्रिया जो है आपका लिखित परीक्षा, अब आगे बात करते हैं हम क्या होगा, रिटर्न। भाई आप एलिजिबल हो गए तो अब क्या होगा, रिटर्न होगा। रिटर्न में क्या होता है दोस्तों, 80 क्वेश्चन क्या होगा, 80 क्वेश्चन कंप्यूटर का होता है। देखिए 160 प्रश्न होंगे और 40 प्रश्न क्या होता है आपका जीएस का होता है, और 40 प्रश्न क्या होता है आपका रीजनिंग का होता है। टोटल 160 हो गया, हो गया। और एक क्वेश्चन 1.25 मार्क्स का है, मल्टीप्लाई करेंगे तो 200 नंबर का पेपर हो गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका 1.25 मार्क्स। सामान्य ज्ञान, मानसिक अभिरुचि, तर्क, ये पूरा रीजनिंग में आ गया, और ये कंप्यूटर विज्ञान, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब आपका ये जो पेपर है, ठीक है ना, यहां पर निगेटिव मार्किंग नहीं है। क्या निगेटिव मार्किंग नहीं है? आराम से इसलिए बता रहा हूं आपका कोई सवाल ना रह जाए, ठीक है ना, नहीं है। ओके, 40% नंबर टोटल का लाना जरूरी है, टोटल का मतलब 200 का 40% आप निकाल लीजिए तो कितना हो गया, 80 नंबर, बस ये लाना जरूरी है, इसके ऊपर पास माना जाता है, ठीक है, ठीक है। अब यहां क्या लिखा हुआ है, ऑनलाइन लिखित परीक्षा, ठीक है ना, अभ्यर्थियों की संख्या के अनुसार एक ही तिथि को एक ही पाली में कराई जाएगी, ठीक है। बहुत ज्यादा बच्चे यहाँ पे फॉर्म नहीं भरेंगे, बहुत ज्यादा फॉर्म नहीं पड़ेगा, तो संभावना पूरी है कि एक ही दिन में और एक ही शिफ्ट में आपका पेपर हो। लेकिन अगर ज्यादा हुआ तो फिर आपका क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, लिखित परीक्षा में न्यूनतम 40% लाना जरूरी है, ठीक है ना, वो भी कौन सा, नॉर्मलाइजेशन के बाद, अगर होता है नॉर्मलाइजेशन तो, ठीक है। उसके बाद आपका क्या होगा, टाइपिंग होगा, आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। टाइपिंग का भी फुल डिटेल वीडियो अलग से बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे भी हम बहुत ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहते आपका। बात करते हैं हिंदी। हिंदी में आपका क्या चाहिए, 25 WPM चाहिए, और कौन सा फॉन्ट होना चाहिए, मंगल इनस्क्रिप्ट फॉन्ट होना चाहिए। फिर बात करते हैं अंग्रेजी, 30 WPM होना चाहिए, ठीक है। एक्यूरेसी की बात कर लें, 85% एक्यूरेसी होना चाहिए। और टाइम की बात कर रहे कर लें तो हिंदी जो है, हिंदी जो है 15 मिनट की टाइपिंग होगी, और इंग्लिश जो है वो भी क्या होगा, 15 मिनट का टाइपिंग होगा, ठीक है। तो पहले इंग्लिश होता है और फिर बाद में क्या होता है, हिंदी होता है, ठीक है ना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो जो लोग पास हो जाएंगे उनका क्या होगा, उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सर इसकी हाइट कितनी होती है, हाइट कितनी होती है तो बताएं, कम चाहे जितना हाइट हो, चाहे जितना, मतलब हाइट लिया ही नहीं जाता है, हाइट यहाँ पे कंसीडर ही नहीं किया जाता है, ठीक है। सर यहाँ पे फिजिकल में रनिंग कितनी करनी है, ठीक है, रनिंग कितनी करनी है, तो भाई रनिंग करनी ही नहीं है, रनिंग है ये नहीं, ठीक है ना।
ठीक है, ओके। अब यहाँ पे जो आपका अंतिम मेरिट बनेगा वो किस पर बनेगा, रिटर्न बेस पर बनेगा, जो आपने रिटर्न में नंबर पाए हैं, ठीक है ना। आगे बात कर लेते हैं जो जरूरी है। जैसे कि आपको पता है 18 से 28 साल उम्र है, लेकिन एससी को क्या मिलेगा, 5 साल का छूट मिलेगा, तो कितना हो गया 33 ईयर। एसटी को भी 5 साल का छूट मिलेगा, 33 ईयर। ओबीसी को भी 5 साल की छूट मिलेगी, ठीक है ना, तो क्या हो गया 33 ईयर्स। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे, आगे और क्या है, ये वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं शुरू से बता रहा हूं सारी भर्तियों के लिए। भैया जो ओबीसी के हैं ना, ओबीसी जाति प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र नया बनवा लीजिए, ठीक है ना। तो 1 अप्रैल 2023 के बाद का होना चाहिए और अंतिम तिथि के पहले का होना चाहिए, तो अभी बनवाइए, इसको 7 दिन के अंदर बनवा लीजिए, ठीक है। चलिए, महिलाओं के लिए जो जाति प्रमाण पत्र लगेगा वो पिता पक्ष की तरफ से होगा, ठीक है। हाँ, अब अगर ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं देखिए कि एससी और एसटी सर इनको भी नया सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा क्या? नहीं, अगर आपके पास पुराना है, पुराना है तो पुराना चल जाएगा, ठीक है ना, पुराना चल जाएगा। नया केवल किसके लिए है दोस्तों, ओबीसी के लिए है, ठीक है ना। चलिए आगे क्या, आगे कुछ है यहाँ पे? आगे सब मैंने बता रखा है, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए आगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मेरे से एक बच्चे से बात हुई थी मेरी, उनका ना एएसआई का फॉर्म भरा था उन्होंने, फॉर्म में रिजेक्ट हो गया था। क्यों हो गया था? फोटो की वजह से, ठीक है, क्योंकि फोटो का जो बैकग्राउंड था वो क्या था, ब्लू कलर का था। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, सफेद या हल्के ग्रे रंग का होना चाहिए। तो बात को मानिए, फॉर्म रिजेक्ट ना हो इसलिए क्या नया नया फोटो होना चाहिए और बैकग्राउंड सफेद होना चाहिए, ठीक है, व्हाइट होना चाहिए, ठीक है। चेहरा पूरा दिखना चाहिए, नया फोटो आपका पासपोर्ट साइज का होना चाहिए, मोबाइल से खींच लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है जो मैं आपको बताऊं। अब ये सारी चीजें क्या है, हाँ ये जो है अब आपका शासनादेश है, यहाँ पे ओ लेवल के इक्विवेलेंट क्या क्या होना चाहिए, ठीक है। Please wait for next video, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये इतनी छोटा टॉपिक नहीं है, ये छोटा टॉपिक नहीं है, ये बड़ा टॉपिक है, मुझे डिटेल में समझाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मैं डिटेल में समझाऊंगा, कल शनिवार को मेरी छुट्टी है, आराम से आप सभी को पूरा का पूरा डिटेल बताऊंगा, ठीक है। तो प्लीज सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आप सभी को मेरे चैनल पे क्या मिलने वाला है, ये सब मिलने वाला है, ठीक है।
ये जितनी चीजें मैंने बताई हैं ये सब आपको यहाँ पर मिलेगा, ये सब आपको यहाँ पर मिलेगा, पूरी का मतलब पूरा का पूरा गाइडेंस। और आपको भी मैं चाहता हूं दोस्तों ऐसी वर्दी मिले, ठीक है। देखिए वर्दी में सुंदर लग रहा हूं कि नहीं? अरे सुंदर नहीं भाई, स्मार्ट लग रहा हूं कि नहीं? ठीक है, प्लीज कमेंट करिएगा। चेहरा यार कैमरा नहीं अच्छा था, ठीक है। ये गोरखपुर का पीएससी ग्राउंड है, ठीक है ना, गोरखपुर का पीएससी ग्राउंड है। और ये जब मेरी न्यू ज्वाइनिंग हुई थी, ठीक है, न्यू ज्वाइनिंग हुई थी तब की फोटो है, ठीक है ना। अभी हाँ एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पे अभी मैं Junior Assistant की पोस्ट पे वर्क कर रहा हूं। Junior Assistant 2000 ग्रेड पे होता है इसका जीपी, और 2400 ग्रेड पे है आपका UPPCO का, ठीक है ना। तो मैंने जॉब क्यों छोड़ा, मैंने जॉब क्यों छोड़ा, तो इसका रीजन भी मैं नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा, ठीक है। बस यहाँ पे यह है, आपको पूरा फुल डिटेल बताना था। प्लीज जुड़ जाइए ताकि आपको हर एक चीज की जानकारी मिले। notification ऑन कर लीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.